हलो एबरीवडी है हावर योऊ एब्रिवन कैसे हैं आप सब दोस्तों आज जो हमारी टॉपिक है पार्ट थे हमने पार्ट वण पार्ट टू हैस बिन कम्प्लिटे नौट टोडे वी विल टॉक अबॉट हेंड सेपटी हैजार्टS आज हम hand safety में hazards के बारे में जानेंगे तो part 1, part 2 जिन लोगों ने नहीं देखा है वो जाके वीडियो को देख सकते हैं ताकि यह clear हो सके तो इस part में हम बात करेंगे hazards के बारे में तो I have written over here some of hazards and here basic tool safety rules इधर हम basic tool safety rules के भी बारे में साथ साथ बात करेंगे और hazards के बारे में so that clarification होने में आपको confirmation मतलब इसको आपको understanding होने में असानी हो जाएगी इधर hazards भी है और इधर आपका basic tool safety rules भी है दोनों के according आप देखेंगे तो यह easy होगा आपको understanding करने में समझने में तो now let's talk about hazards हम hazards के बारे में पहले बात करते है first of all तो objects that fall मतलब कोई भी objects कोई भी चीज कोई विवस्तु जो है वो fall हो सकती है hand safety के दौरान आपके हास से कोई भी टूल कभी कभी क्या होता है over reaching जो करते हैं over reached करते हैं like आप कोई suppose that आप ladder से climbing करके उपर चड़के आपको कोई एक example में देता हूं कोई बल्फ लगाना है यह पर आपको बल्फ लगाना है तो आपने एक यहां पर लगाया एक पोजिशन पर आपने fix किया ठीक है और एक उसकुछ distance पर है लोग क्या करना चाहते हैं कि जिस पोजिशन पर ladder लगा हुए होते वहीं से वह सोचते हैं कि मैं वहां पर भी कर लूँगा तो that is overarching अब आब और overreach करेंगे आप तो वह उसमें क्या होता है कि आप सोचेंगे यहीं से एक मैंने एक holder पे बल्फ अप LED जो भी यूज कर रहे हैं बल्फ वह आपने यहां सेट कर दे अब दूसरा आप दूसरे step पर जा रहे हैं अच्छा कोई टूल्स होगा तो टूल्स में अगर हम grinder ले लेते हैं अब grinder से यह हम इसक्रोडाइवर से और या प्लायर से इन सब चीजों से कोई चीज कर रहे हैं तो हम यहां से उस दिस्टेंस पर जाएंगे अगर वह स्लीप कर जाता है तो कट हो जाता है उसमें इंज्र इस सट्रिंग का काम था तो मैं उसको कट करना था तो कट करने के लिए वह में से थोड़ा सा डिस्टेंस रीच करी है ओवर इचिंग किया कि मैं है से कट करके इसको और कट करके निकाल दूंगा इस लेड que Rig को उट को तो उसने उसी लैडर को यह नहीं की उस पोजीशन पर जाके फिर रखके वहां से कट करता लेकिन वह उसी पोजीशन पर खड़ा होके अपने आपको थोड़ा सा जुकाया और वह सोचा यहीं से कट करके मैं निकाल दूँगा जैसे ही किया वह स्लीप कर गया उसके हाथ से तो अबजेक्ट के जहां पर हमने ग्रैंडर को रख दिया अब वह चीज जो है फॉल हो गया अब वह सीधा गिरते ही है मतलब उसके हाथ पर आगया वह चुप तक छोड़ा मतलब बचने चाहा हो कट से उसकी दो फिंगर जो है गाई इस कट गई थे एक दो दोनों कट के अलग हो गई थी यह दोनों आप समझज़े इस फिंगर की कि इतना इंप्रोटन है कि इतना माथ पूड है कि अगर आप की यह दोनों फिंगर ऐसे लीक है यह समय कर दी जाए तो यह खतम हो गया मतलब आप एक काम भीन ही कर सकते हैं तो यह हाथ तो आपका मतलब फ्रेज 16 तो अब बताया जा पॉल फॉल हो के हमारे पैर पे गिर जाया है पैर की फिंगर्स कट सकते हैं फ्रैक्चर हो सकता है यह सब सारी चीजे है और उसके बाद व्लाय और आप रिश्प्लाइस अब घरसर लग जाना मतलब घसर लो कोई चीज एक्विपमेंट घसर लग जाना उसका अच्छी जाना ठीक है यह सारे चीज़ें हमने यहां पर इस पॉइंट में जाना अब नेक्स्ट पॉइंट में हम जानेंगे हाम्फुल डस्ट हाम्फुल जो डस्ट होती है वही आप लगडी काट रहे हैं वूड का कटिंग कर रहे हैं ग्रैंडिंग के माध्यम से कोई इसे इसीफ पार्टिकल एक निकलता है या पर फ्यूम निकलता है जो सकून विए कोहिरा टाइप में हम्फुल जो क्या होता है यह सब सारी सक्ट्टत पा चाहिसे होगा मतलब आप देखा जाई पिखे मिए च्टिटि के उसमें शोड़ च्टीट ड़ूटकल निकल लाए आप उसको इन्हेल कर रहे हैं, वो हमारे लंग्स के लिए बहुत बड़ी बिमारी ब्रंकाइटिस होती है, अगर वो एक्यूट है तो ठीक है अगर आप डॉक्टर से कंसर्ट कर लेते हैं, बट कुछ समय के बाद अगर आप कंसर्ट नहीं करते हैं, तो वही एक्यूट जो है क्रोनिक में बदल जाता है, अब क्रोनिक जो बिमारियां होती है, वो लॉंग टाइम के लिए, लॉंग टाइम बाद होती है, और वो कैंसर्ट लंग्स कैंसर्ट भी हो सकता है, तो डस्ट इस वेरी हामफुल फॉर अल पीपल, सभी के लिए नुक्सान दायक है, फ्यूम्स मिश्ट हो गया आपका, वेपर हो गया, एंड गैसेज, और गैसेज भी जो लिकेज होती है, उस दारान कोई भी क्योप्रेंट सो कट करते हैं, और हैंड में, तो वो सारी जो है वेपर हैं, ये गैसेज हैं, ये हमारे हैंड के कोडिंग जो है, ये पावर टूस के दारा नि है वो यह स्शुआ हो तो जो है कें में सबाद पाइउगल होते हैं अगर हम ओल और अच्छी प्रॉपर कंडिशन होगा तो वह और स्बैंचिन अठभान प्र सब्सक्राइब करें किरिंद करें तो है और ऌनिक्शन ग्राउंडिंग अच्छिंग ग्राउंडिंग भी अच्छी न दी जाए तो वो पाउर टूल्स जो है है जार्ट के रूप में काम करने लगते हैं लास इस डैट हमारा बाइब्रेशन एंपक्ट जो बाइब्रेशन होता है जिस पाउर टूल्स का जैक हम जैक हमर का इस्तेमाल कर रहें ग्राइंडिंग का ड्रिलिंग कर रहा है तो उन सब टूल्स से जो है बॉड़ी में वाइब्रेशन होता है उसका इंपक्ट जो उसका असर होता है बहुत खतनाक होता है बहुत बॉड़ी की जो मसल्स होती हो लूज हो जाती है तो यह सारी चीज़े हैं जो हमने हजार्ट में समझा नौ लेट हमको regularly साइसे के एक हैड। सारे चीज़ मेंठेन रखनी चाहिए जो भी अपके एककिुप Μेंड्स जो भी टूल से हैं पावर टूल हैं उनस बचीजों को आप प्रॉपर तरीके से चेक करें रेगॉलर ली उसको मेंठेड करना है और उसके बाद में हमारा सेकरड्स कोई कोई भी करन को यूज करने से पहले यह रूल कहता है कि आपको इंस्पेक्ट करना उस चीज को एस तो पॉइंट में यूज दर राइट टूल फॉर्ट जो राइट टू इस तो यून का इस चीज का इस चीज का इस दिमॉल ना करें कि उसके बाद में है हमारा operate according to manufacturers instructions जो भी हम टूल्स का सिस्तेमाल कर रहा है according to manufacturers instructions जो भी आप देखे होंगे जो भी टूल्स होते हैं उसमें instructions लिखा होता है वाइद गए इंस्केश्जन गिवेन बाइब manufacturers वह manufacturer जो manufacturer होता है जो उसको बनाया होता है उस equipment को tools को जो भी चीज़ें अपने यूज़ कर रहे हैं उसमें इंस्रक्शन होता है उसमें इन्रदेश होता है उसमें बताया गया होता है कि इस instructions के इतने घंटे यूज़ करें गार्ड होना important है इतने hours पर इतने बोल्ट इतना voltage का important होना जरूरी है कब कितने टाइम पर इसको switch off करना है किस चीज़ में उसमें लॉक लगाना है हर चीज़ में मतलब systematic instructions के recording दिया होता है तो वो चीज़ वहाँ पर हमें बताया जा रहा है कि यह आप करें safety rules के recording उसके बाद use the right personal protective equipment पीपी जो rights personal protective equipment है उसका इस्तेमाल करें so that आपको easily जो है protect हो सकते हैं हजार से बच सकते हैं prevention हो सकता है prevent हो सकते हैं and last last is that use guarding मतलब जो guard होता है वो guarding guard से guarding हो रहा है यहाँ पर तो guard का इस्तेमाल होना चाहिए मतला आप grinding का इस्तेमाल करें उसके बगल जो है circular saw के पा किनारे guard लगा होना जो चाहिए इस टूल power tools में so that यह safety rules के recording आता है इसके माध्यम से आप इसके recording काम करेंगे तो यह इसली होगा आपको protect करेंगा आपकी fingers आपकी body के part safe होंगे तो guard लगा हो ऐसे और और भी other tools में ही guard होते हैं fix होते हैं उसको हमें inspect करना चाहिए निरचल कर लेना चाहिए उसके बाद काम मिलेने चाहिए तो guys यह part 3 हमारा यह वी all completed है तो I think guys यह आपको video समझ में आयोगी और इसमें part 1, part 2, part 3 maybe इसका part 4 भी हो सकता है कुछ other चीज़ें हैं वह भी important ही होगी तो I hope guys यह आपको video समझ में आयोगी thank you so much